नमस्कार दोस्तों, Concept Of F.I.R.E discuss करेंगे। F I R E youth बहुत भटका हुआ है इस कॉन्सेप्ट को। चैनल क्लैरिटी For Youth है, आप लोगों को बहुत क्लैरिटी इस टॉपिक पे मिलेगी, एंड तक देखना। ये फायर पुष्पा फायर वाला फायर नहीं है, ये F I R E financially independent retire early. बड़े यूट्यूबर्स ने इसका जूस निकाला है, टॉपर स्टूडेंट है उसमें अंकुर वारिकू जी, क्योंकि उठाकर मतलब वेस्टर्न वाला 10 साल 15 20 साल पिटा हुआ कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कर दो, नया नया लगता है। यहाँ नौकरियाँ लग नहीं रही, पहले retirement की बातें पहले हो रही हैं। तो मैं ज़मीन से जुड़ा हुआ नेता जो होता है, जो ज़मीन पे एक्चुअली वर्क करता है, वो चीज़ें लेकर आए। वीडियो कैसा लगे ज़रूर बताना, और बताना पड़ेगा कि क्या बेहूदगी चीज़ें बताई जा रही हैं और उससे लाइफ में क्या गड़बड़ होती है और उसकी जगह आपको क्या करना चाहिए। ये फायर जो बताया गया है इसके बदले क्या करना चाहिए वो मैं बात बताऊंगा। तो पहले तो फायर कंसेप्ट को और थोड़ा सा चर्चा करते हैं कि इनके बेसिस पे ज़्यादातर ये यूट्यूब पे जो 99% कंटेंट इसके नाम का है वो किस चीज़ पे आता है कि भैया आप कॉन्सेप्ट क्या है कि 40 साल 45 साल में आप जल्दी रिटायर हो जाओ, ठीक है, एंड फिर आप अपना कुछ मन का कर लो या आप रिलैक्स कर लो। और इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 3-4 टर्म्स यूज़ करते हैं, अंग्रेजी में बोलते हैं फ्रुगैलिटी, बेसिकली हिंदी में कंजूस, मतलब पैसे खर्च मत करो, वेस्ट मत करो। क्या आपको कार चाहिए, क्या क्या आपको मोबाइल चाहिए, क्या स्टारबक्स में कॉफ़ी नहीं पीनी, अगर आप उसको यहाँ एसआईपी डाल देंगे तो इतने में एक्सेल में ऐसे को ऐसे हो जाएगा, ऐसे को तैसा हो जाएगा। फिर आप अपने ऐसे गोल्स रख लो, गोल्स को अचीव कर लो, बच्चों के लिए ऐसे कर लो, वो कर लो, फिर पैसिव इनकम, ये 5-6 वर्ड अंग्रेजी के पकड़े हुए हैं, frugality, goals, minimalism, passive income. Passive income फिर आपकी इतनी हो जाएगी तो आप हम मान सकते हैं कि 14% हो, हो जाएगा और फिर आपका इतने साल में इतना हो जाएगा क्योंकि पहले इतने, अ, हमें रिटर्न्स मिले हैं तो आगे भी मिलेगा। मतलब जैसे कि 20 ओवर में इंडिया के 140 रन बने हुए हैं तो भाई साहब 7 का रन रेट है तो 50 में 350 तो बन ही जाएंगे, हो सकता है 400, अरे भैया 200 पे ऑल आउट भी हो सकता है। ये सारी अजम्पशंस रॉन्ग हैं, सारी अंग्रेजी रॉन्ग है। सिर्फ प्ले आउट क्यों करी जाती हैं, क्यों ये हिट होते हैं और क्यों लोग सुनते हैं इन सब बेहुदी चीज़ों को, क्योंकि आप पीड़ा में हैं, करंट जॉब में पीड़ा में है, बॉस से पीड़ा में है, आपकी लाइफ मिजरेबल लगती है आपको, तो बस आपको लगता है कि कुछ ऐसी आज़ादी है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम ये है कि फ्रूगल रहना, पैसे ना खर्च कर पाना, पैसे होने के बाद भी पैसे ना खर्च कर पाना, ये over a period of time ज़्यादा स्ट्रेस और ट्रॉमा दे जाता है बजाय आपकी retirement का प्लान ना होने के। और प्रॉब्लम क्या है, आप वो गोल्स तो हिट कर लोगे, वो मिलियन विलियन और करके जो अंग्रेजी ने कर रखी, बीवी ने कर दी, फ्रूगैलिटी से रह लिया, घर कर लिया, और फोर बी एच के में रह सकते थे पर रहते हैं वन बी एच के अंदर, कार ले सकते थे, इनोवा क्रिस्टा घूमते हैं अल्टो के अंदर, ये सब करते करते आप उतने के ही इंसान बन जाते हैं। और फिर आपसे जब आपका पैसा आ भी जाता है, आपको खर्चना होता है, फिर आपसे खर्च ही नहीं होता। आपका बच्चा कहीं जाके खाना खाना चाहता है, कोई केक चाहता है चार पाँच हज़ार का, ब्लूबेरी चीज़ केक का एक पीस आता है आठ सौ का, no no no, it's a wastage. आपकी लाइफ ही ख़त्म हो जाती है। इससे अच्छे तो कहीं गरीब लोग हैं जो मेहनत करते रहते हैं, करते रहते हैं और उनके एस्पिरेशंस बढ़ते रहते हैं, they keep achieving, they live a more fulfilling life. मैं बताऊंगा इसमें क्या करना है, पहले मैं इसकी कमियां और इश्यूज गिना देता हूँ। सबसे बड़ी ये पैसिव इनकम का, पहले पैसिव इनकम को इतनी पैसिव रह नहीं गई है और उसके जो एजम्पशंस हैं वो बिल्कुल गलत हैं कि मिलता रहेगा। मेनी इंडियन सीनियर सिटीजन्स जो इन सबको भी फॉलो करके retirement कॉर्पस सोच रहे थे मेरा खर्चा इतना होगा और इतना निकल जाएगा, भैया नहीं निकलने वाला। जिनकी रेगुलर इनकम है उनका नहीं निकलने वाला, because people have not catered for geriatric care. Geriatric care क्या होती है? जो बुढ़ापे के अंदर कोई आपका ख्याल रखे, आप अस्पताल में नहीं है। I know you have catered for knee replacement, you have catered for heart surgery, you have catered for liver transplant, you have catered for all eye surgery, फलाना धमकाना, उसका पैसा आपने कर लिया। लेकिन भैया आपको देखने के लिए एक इंसान का बहुत तो बच्चे नहीं करेंगे ये काम। मतलब हमने तो सोचा था बच्चे या शायद मैं इतना जीऊँगा नहीं। हाँ, आप 80 से 95 में पता नहीं कितने करोड़ रुपए खर्च हो सकता है इस पर। ये, ये फ्रू, ये फ्रूटलेस है ये फायर का सिस्टम करना। आपसे फिर मैं घूम, मैं रिटायर हो जाऊंगा तो मैं घूमने जाऊंगा, अरे आपसे नोट नहीं खर्च होंगे। वो जिस तरह तिल तिल करके जो बचाता है ना, कह देते हैं कि जब हो जाएंगे तो मैं करूंगा, वो खर्च ही नहीं होंगे, मैं बता रहा हूँ। वो जहाज़ की टिकट नहीं ली जाएगी, वो अच्छे होटल में नहीं रहा जाएगा, क्योंकि आदत होगी ना भाई 15-20 साल। तो इससे ये मिनिमलिस्टिक, इतना मिनिमलिस्टिक भी और फ्रूगल माइंडसेट रखना ठीक नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसे करके उड़ा दो पैसे डांस बार में जाके, ये काम करने को नहीं बोल रहा हूँ मैं, पर मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो कॉन्सेप्ट में आपको दिखाया गया है, और ये ऐसे कई पति हो चुके हैं, पत्नियां उनको छोड़ छोड़ के जाने को तैयार हैं, क्योंकि वो उनने कहीं ये ज्ञान ले लिया। फिर कई पत्नियों को ज्ञान दे रहे हैं तो उनके बच्चे विदेश चले जाते हैं। बहुत रिच लोग जानता हूँ जो चार पैसे खर्च करके बच्चों को एक्सपोजर देना नहीं चा-, चाहते थे कि नहीं पैसे बिगड़ जाएंगे, फिर वो उस चिकनेपन के लिए अमेरिका भागते हैं और दूसरे देशों में जाते हैं उनको छोड़ के। ये भी जीवन की सच्चाई है, क्योंकि उनसे चार नोट यहाँ नहीं खु-, अ, हुए। इंडिया में भी छोटे छोटे ओएसिस है ना चिकनेपन के, जहाँ आपको रह के अच्छा लगता है, खा पी के अच्छा लगता है, कपड़े पहन पुन के अच्छा लगता है। कौन सी ब्रांड है जो इंडिया में नहीं, जो बाहर जाके आपको मिलेगी? कौन सा ऐसा खाना है आप जाके ये ओमियंस मॉल में इतना बढ़िया फ्रेंच खाना मिलता है जहाँ फ्रांस में नहीं मिलता होगा? ठीक है, हर चीज़ मिलती है, हर चीज़ इज़ अवेलेबल। मैं गुड़गांव की बात कर रहा हूँ, जो बाहर का ऑडियंस है उसके लिए बता, एवरीथिंग इज़ अवेलेबल. यहाँ भी सुशी मिल जाएगी आपको, सारी चीज़ें मिल जाएगी अगर ढंग की जगह पैसे नोट खर्च करोगे। पर वो उस पर बैठ के ऐसे बैठोगे, बच्चे दूर, बीवी दूर, मिला क्या आपको? बाबा जी का मतलब कौन सा कपिल शर्मा क्या बोलता है, ठीक है, मिला क्या आपको? तो फायर की जगह अब क्या करना चाहिए मैं बताता हूँ।
ये छोड़ दो, पैसे बचाने का मन से निकाल दो, सारा फोकस पैसे कमाने पे करो। कोई गोल मत रखो कि मुझे इतने उम्र तक मेरे को बच्चे की एजुकेशन के लिए, कोई बच्चे की एजुकेशन के लिए नहीं बचाना। बेहुदी एजुकेशन है, कोई पैसा लूटने के लिए आपको कुछ नहीं सिखाया जा रहा है। ये इल्यूमिनाती का सिस्टम है जो सिस्टम चलाते हैं मूर्ख बनाने के लिए कि तुम ऐसे ऐसे करके यहाँ अपनी ऐसी तैसी कराओ, पैसे बचाओ, यहाँ पे वो कर दो। जैसे पहले लोग, पुरानी महिलाएं होती थी वो अपने किचन में चावल के अंदर नोट डालती थी, आजकल ये कहीं और डलवा देते हैं और फिर बोलेंगे जब तेरा भर जाएगा तो गुल्लक तोड़ देना उसकी, ठीक है, और फिर तू यहाँ ख़त्म कर देना। एक रुपया खर्च करने के दिमाग से निकाल दो। खर्च करने, मेरे को किधर खर्च करना है, मेरे को कमाना किधर है, फिर कमाओ पैसा इतना कि खर्च करना हो तो दो बार सोचना ना पड़े। कोई अमीर बनाने के लिए तो है ही नहीं, सब यहाँ मिडिल क्लास को तूने ऐसे किया, ये तेरा पैसा आया, तूने यहाँ पांच जार्स में डाल दिया, ये जार भर गया तो बस घूमी घूमी तो ये ख़त्म जार, ठीक है। फिर ये बच्चे की एजुकेशन का, ये बच्चे की शादी का, और ये तेरे बुढ़ापे का, ऐसे ज़िंदगी ख़त्म यार, ज़िंदगी ख़त्म। और या जो अभी ज़िंदगी करके इनको कह रहे तू ऐसे कर, महाकंजूसी में रह ले, ये जार जल्दी भर जाएंगे, और फिर जार जैसे भर गए तो फिर तू कमाना बंद करके आराम से अपना कहीं करना। अरे भैया ये एस्पिरेशंस चेंज हो जाएंगे, रिक्वायरमेंट चेंज हो जाएंगी, अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में पचास साल साठ साल पहले इंडिया में अमीर हो गरीब हो कुछ अपॉर्चुनिटी ही नहीं थी। वो दो गाड़ियाँ आती थी, एक फिएट एम्बेसडर, दूरदर्शन एक आता था, एक चैनल आता था दिल्ली वालों के तो सात नंबर का दूसरा एक कोई चैनल आता था। चॉइसेस नहीं थी, आगे आगे कौन सी चॉइस हो जाएंगी क्या पता। मून में जाने को मिल गया सबको टिकटें, मन कर गया अभी मून पे जा रहे हैं, बीस साल बाद सबको टेक्नोलॉजी आ गई तो आपका मन करेगा, वो तो उसके लिए तो आपने केटर ही नहीं किया, आप तो फायर फायर खेल रहे थे। तो आपको यूं नहीं पता आपका कहाँ क्या कब क्या मन कर जाए। आप बिना पर्पस के लाइफ मत लीड करो, पैसे कमाने पे कंसंट्रेट करो, परिवार को पैसे कमाने पे कंसंट्रेट करो। खर्चे तो होंगे, सौ रुपये कमाओगे दस रुपये खर्च करोगे तो क्या दस रुपये खर्च करने की प्लानिंग करनी पड़ेगी क्या? आप बताओ मुझे। प्लानिंग करनी पड़ती है जब कमाना पचास है खर्चा फोर्टी फाइव करना है ताकि खर्चा फिफ्टी टू ना हो जाए। प्लानिंग तब करनी पड़ती है जब आदमी अच्छी बैटिंग कर रहा है, अच्छे चौके चक्के बना रहा है, तो फिर ज़्यादा कैलकुलेट नहीं करता रन रेट वन रेट हो, वो पता है कि मैं मैच जीतना ही जीतना है मुझे। तो फ्रूगैलिटी और ये सब चीज़ों को छोड़ो, गोल बेस्ड इन्वेस्टमेंट को अपना ये सोचो कि जब तक मेरी सांसें हैं मैं पैसा कमाऊंगा, मैं दिमाग से यूज़ करूंगा, नेटवर्किंग यूज़ करूंगा, स्किल सेट यूज़ करूंगा, कंसल्टेशन करूंगा, ज्ञान बांटूंगा, लोगों को अट्रैक्ट करूंगा, कुछ भी करूंगा, जब तक है जान मैं पैसा कमाऊंगा। और जब तक है जान आप पैसा कमाओगे तो फिर कोई भी कैलकुलेशन कर लो। ये कहते हैं कि तीस साल में इतना, अरे भैया अब एक चीज़ बताओ, एक करोड़ रुपए की वैल्यू सात परसेंट इन्फ्लेशन में बीस साल बाद पच्चीस लाख है आज की। अब ये कह रहे हैं कि ये तुम पंद्रह हज़ार इतने परसेंट पे डाल दो तो बीस साल बाद, अरे भैया वैल्यू भी तो बताओ ना, कम हो जाएगी।
करोड़ सुन के आज तो अच्छा लगता है, पर जब वो करोड़ आएगा तो चौबीस तेईस लाख के बराबर होगा वो। फिर क्यों इन टंटों में डले हो, कौन कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा? आज लाइफ जानी है, वो बीच में मेरे को मूवीज़ देखनी है, खाना खाना है, अच्छे कपड़े पहनने हैं। जब अच्छे कपड़े पहनने थे, तन को थे, बाहर घूमना था, जब बाहर घूमना ही नहीं होगा तो फिर वो पैसे का करोगे क्या? फिर वो हो जाएगा कि पैसे, फिर फिर एक वो फिलोसोफर्स आ जाएंगे दूसरे चेतना और वो जगाने वाले, वो भी बाबा जी घूम रहे हैं, करना ही क्या, इसके पीछे भागना कहता। अगर ऐसे भागोगे तो बेवकूफ़ी है ना। भागने का भी इंटेलिजेंट तरीका होना चाहिए ना कि पैसा कमाना बहुत इंपॉर्टेंट है। पैसा जब खुद कमाओगे तो खर्चों पे ध्यान नहीं जाएगा, पैसा कमाने में ही आनंद आने लग जाएगा। जितने भी ये मैं बता रहा हूँ यूट्यूबर ज्ञान बांटते हैं ना, ठीक है, ये फाइनेंशियल वाले जितने बांटते हैं यार दबा के, मुझे तो पता ना यूट्यूब से कितना पैसा कमाया जाता है, जो हम तो कभी आके ढंग से कोई बताएगा नहीं, ठीक है, लेकिन इतना कमाया जाता है कि इस तरह का फ्री का ज्ञान काफ़ी पेला जा सके आप लोगों को, एक हायर पेडल पे बैठ के, ये आराम से बैठ के कि भाई तुम भी ऐसे कुछ आ, अपना इधर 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 कर लो, क्योंकि तुम्हारा मंथली कैश फ्लो कितना भी आ रहा है। कई लोग तो बोलते भी हैं, अक्षय श्रीवास्तव जी है कि भी मेरे तो खर्चे दो तीन परसेंट ही हैं, फिर तुम कुछ भी ज्ञान दे दो ना, नाइन्टी सेवन परसेंट तो तुम्हारा कहीं भी एडजस्ट हो रहा है। पर उस आद, उस आदमी को तो मज़े करने हैं ना, आराम से अपने आप को आराम से कोई आदमी गरीब दिखा सकता है। बैक एंड पे पीछे एसी चल रहा है, बढ़िया गाड़ी है, बच्चा स्कूल भी नहीं किसी को भेजना, घर में क्यों भेजने की ज़रूरत है आपको? अपने बच्चे को स्कूल भेजने की ज़रूरत है अगर आपको पता है आपका इतने करोड़ आ जाएंगे, करेगा क्या जाके टाइम वेस्ट कर रहा है, अपने घर में पढ़ाओ, बेस्ट टीचर लेकर आओ उसको, घर में आके पढ़ेगा, कोई पो, पोइम पोइट आके उसको पोइम सिखाएगा, आर्टिस्ट आके उसको ड्राइंग सिखाएगा, मैथ का प्रोफेसर उसको मैथ सिखाएगा, आपके ऊपर है। फिर बोलो भाई होम स्कूलिंग बहुत अच्छी है, फिर ये अच्छा है, ये तो ये चक्कर ही सिंपल सी चीज़ है भाई, पैसा कमाना है। ये फायर फूर के चक्कर में अपनी फायर लगा के मत रखो पीछे चौबीस घंटे कि मेरा फायर जल्दी हो जाए तो मैं अपने पीछे फायर लगा के रखूँगा। वो फायर मतलब आग वाली फायर कि फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट, retireearly, फिर जाओगे कहाँ रिटायर होके? नहीं फिर मैं तो तो problem is the way you are earning money may not be the correct. You have to generate multiple sources of income, you have to make your mem साहब जी, जो आपकी बीवी जी है ना, वो उनको काम कराना पड़ेगा और उनको भी कराना पड़ेगा, खुद भी करना पड़ेगा, दोनों पैसे कमाओगे और फिर मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम से कराओगे, तभी इस दुनिया में गोल्स अचीव होंगे और खुश रहोगे, ठीक है। और फिर आपको खर्चे के बारे में बार बार सोचना नहीं पड़ेगा, नहीं तो हर बार बजटिंग, ये ऐप आ रखे मेरा खर्चा कितना, क्यों आपको why should you monitor your खर्चा?
आप बैंक में पैसे डाल दो, एक बैंक में उसी से खर्चा करो, ये ऐप वैप लेने की ज़रूरत है। आपने लाख रुपए डाल दिए और उसी से खर्चा कर रहे हो आप। अगर अस्सी हज़ार ही खर्च हुए, बीस बच गए तो आपका खर्च अस्सी है। लाख के बाद बीस हज़ार और डालने की ज़रूरत पड़ी तो भाई एक लाख बीस हज़ार है। ये रोज़ का गिनने की क्या ज़रूरत है? आज मैं ऐप पे इधर डाल दिया, आज मैंने उधर डाल दिया, अपना क्रेडिट कार्ड ले लिया, अब मैंने कुछ कैश ले लिया, फिर मैंने वो निकाल दिया, फिर मैं हिसाब रखूँगा और अपना टाइम वेस्ट करूँगा। और पचास ये ऐप दिखा दिखा के लोगों को फिर स्टारबक्स की कॉफ़ी बचा लो। अरे भैया ऐसे पैसे कमाओ ना, कहीं मर्जी कॉफ़ी पियो, कुछ मर्जी खाओ, उसी में रिलैक्सेशन है। जौन सा शर्ट अच्छा लगे वो उसके नहीं नहीं ये तो फिर हमें बजटिंग, अरे पहले सोचो ऐसे, पहले सोच को बद, बदली करो कि मुझे कहीं जल्दी रिटायर नहीं होना, मेरे तो आखिरी सांस तक पैसे कमाने। आपके फिर वो जो ओवर किसी ने बीस ओवर कर रखे हैं वो पचास ओवर हो जाएंगे। भैया आप बाईस तेईस साल के हो, पच्चीस साल के हो, कोई कहता है कि बीस साल, पैंतालीस, बयालीस, पैंतालीस, बस। अरे आप उसको पिचहत्तर कर दो, लो पचास साल में, और पचास बीवी के काउंट कर लो, सौ साल। तो सडनली वो बीस साल में जो बीवी तो घर में बिठा रखी है मिडिल क्लास ने, बीस साल में पति रिटायर होना चाहता है, कहाँ से हो जाएगा यार? मैं यहाँ सौ साल बोल रहा हूँ, ये बीस साल, तो बीस वर्ष से सौ में कैसे होगा? इस सौ में आराम से कर लेना ना, फिर आग लगाने की जरूरत है। आप कहते हो बीस साल में मैं आग लगा के तपता रहूँगा, चवन्नी खर्च नहीं करूँगा, कुछ मैं करूँगा नहीं, मैं एसेट वो नहीं करूँगा, और बीस साल उसके बाद मेरे को नाइन्टी फाइव ईयर्स तक, अरे भैया नहीं सस्टेन कर सकते। बीस साल आप बयालीस साल के अगर मान लो हुए और नाइन्टी टू ईयर्स के जियोगे, बीस साल की इनकम और एसेट्स और इन्वेस्टमेंट्स कभी भी पचास साल की इनएक्टिविटी को नहीं सस्टेन कर सकते। ये मैथ है। अब बिल्कुल ही बीस साल में आप बिलीनियर बन गए और आपने कोई स्टार्टअप कर दिया और लिस्टिंग होगी, उस वो रेयरिटी है, वो नहीं हो रही। बीस साल की नॉर्मल नौकरी मुसद्दीलाल वाली और उसमें S I P S I P खेल के आप 92 इयर्स लास्ट नहीं कर सकते। हाँ, 42 से 50 कर सकते हैं, फिर 50 में आपको फिर काम करना पड़ेगा। और स्पेशली आपने कोई सिस्टम एस्टेब्लिश नहीं करा जहां आपके बच्चे कुछ काम कर सकें या उस प्लेटफॉर्म का फ़ायदा उठा सकें या जहां आप पहुंचे हो वहां से स्टार्ट कर सकें, इस तरह की आपने नहीं करी और वो भी यहीं से स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट ना कर पाएँ तो भैया फिर आप 47 में दोबारा आ रहे हो। सुहाता हुआ काम करो ना। मैंने सौ साल बता दिए, तो बीस साल आग लगाने की जगह सौ साल इंजॉय करके काम करो ना, तब भी वो इस के सामने इसके इक्विवेलेंट सिक्सटी ईयर्स के इक्विवेलेंट होंगे। तीन गुना ये फायर वाली आग में जितना काम किया तब भी करोगे। चालीस साल आप रिलैक्स हो। चालीस कौन से, मियाँ बीवी दोनों के काउंट करके बता रहा हूँ, मियाँ बीवी दोनों के काउंट करके बता रहा हूँ। तो कीप that, बहुत लाइफ बहुत लंबी है, नहीं कटने वाली। पिचहत्तर के बाद जब आप एक्टिवली काम करना बंद कर दोगे तो भी नाइन्टी फाइव तक जीना है आपको। रतन टाटा जी अब भी इन्वेस्ट कर रहे हैं कंपनियों में, अब भी प्रेजेंटेशन सुन रहे हैं, उनकी तो कोई ऐसा आगे भी वो नहीं है, वो क्यों कर रहे हैं? वो पैसा कमा के अब कहाँ जाएंगे इस उम्र में?
मेंटली एक्टिवेट कर रहे हैं। जब आपको मेंटली अपने आप को एक्टिव रखने के लिए काम करना ही है और पैसे कमाने, क्योंकि इसका सबसे बड़ी चीज़ क्या है ना, सडनली आप जिन पैसिव इनकम और एसेट्स और जिन चीज़ों के भरोसे आप जल्दी रिटायर हुए, टेक्नोलॉजी चीज़ों को चेंज कर देती है और आप यहाँ पे इतने सेटिस्फाई हो गए कि आपने उस टेक्नोलॉजी का एडवांटेज ही नहीं लिया। आपके पास बहुत टाइम था, बहुत अकल थी, बहुत पेशेंस थी और वो टाइम था, उसको यूटिलाइज़ करके आप यहाँ पहुँचे नहीं, आप बस यहीं खुश हो गए। तो ये सब ऐसे ही बोल रहे हैं कि life is not a competition, it's a single person's game. यहाँ आपको जितने रन बनाने बनाओ। ये ये लोग क्या कह रहे हैं भी तेरी डबल सेंचुरी होगी अब तू बैट छोड़ दे। नहीं, आप यहाँ पे फाइव हंड्रेड रन भी बना सकते हो। यहाँ जब तक आप अपने आप को आउट नहीं करते आप आउट नहीं होगे। कुछ बॉलों पे आपको टुक टुक करनी है, कहीं चौके छक्के लगेंगे, कहीं एक एक रन है, पर जब तक गेम ऑन है तब तक गेम ऑन मतलब game of life is on, तब तक आप लगे रहो। पर आप भाग नहीं रहे हो, आप बाद में इंजॉय भी कर रहे हो, खर्चा पानी भी कर रहे हो, बच्चों को भी दे रहे हो। नहीं आपको ज़रूरत नहीं, बच्चों को नहीं दे रहे, क्यों नहीं देना चाहिए बच्चों को? आपने एक प्लेटफॉर्म हासिल किया, आप एक मुकाम पे पहुँचे, आपका पेट भरा है, आपकी इनकम ज़्यादा आ रही है, तो बच्चे को आनंद लेने दो ना। ये मिडिल क्लास और बाकी लोग ही बोलेंगे नहीं बच्चे बिगड़ जाते हैं, बच्चे बिगड़ जाते हैं। मतलब मुकेश अंबानी जी बिगड़ गए, धीरू भाई अंबानी जी के बेटे थे, बहुत बिगड़ गए। नहीं बिगड़ते भैया, बिजनेस डिसीजन कई रॉन्ग हो जाते हैं, फैमिलीज़ में गड़बड़ हो जाती है, पर ऐसा नहीं है कि बिगड़ना ज़रूरी है, आगे भी चलता है मामला। और जिसने बिगड़ना है उसने वैसे भी बिगड़ना है। पैसा has got nothing to do बिगड़ना, ये लोगों की बहुत बड़ी भ्रांति है, ठीक है। बहुतों के बिना पैसे के भी बहुत बिगड़ते हैं और बिना पैसे के ज़्यादा बिगड़ते हैं, क्योंकि पैसा आता है तो there is something to lose, at least there is some incentive to behave yourself, ठीक है। तो प्लीज़ स्प्रेड करो इस वाली अवेयरनेस को। एंड इतनी जल्दी ये जो एक्सेल पे बताकर आपकी लाइफ को आगे ले जाते हैं, ये गलत है, बहुत ज़्यादा गलत है। तो this is the message. Thank you very much.